देज भर में बढ़ते यूटूबरों और ब्लोगरों ने ऐसा माहौल कर दिया है कि किसी भी धार्मिकिस्तान पर लोग हाथ जोड़े कम और मोबाइल पकड़े जाद नजर आते हैं ऐसा ही कुछ मामला उत्राखंड के नैनिताल जिले के नैना देवी मंदर से सामने आया है जहाँ पर एक महिला फिल्मी गानों पर अमर्यादित तरीके की रील बनाती हुई नजर आई आपको बता दें कि महिला के इस वीडियो का विरोध होने पर महिला ने स्वाय माफी भी मागी की उन्होंने मा नैना देवी के प्रांगण में इस तरह की वीडियो बनाई है जिसके चलते नैनादेवी मंदर के अमर उदे ट्रस्ट के सदेशों ने इसका भारी विरोध करते हुए मंदर प्रांगण में रील वीडियो बनाने वालों को चेतावनी दी है इसी के चलते अब उत्राखंड के नैनिताल में नैनादेवी मंदर परिसर में भी मोबाइल फॉन पर परतिबंद लगा दिया गया है जिसके चलते अब यहाँ पर रील सी वीडियो बनाना पूर्ण रूप से परतिबंदित कर दिया गया है जिसके लिए परसासन ने भी सक्त निर्देश जारी कर दिये हैं इतना ही नहीं नैना देवी मंदिर के अमर उधे ट्रस्ट ने नैना देवी मंदिर में आने वाले सभी सिर्धालूं से आगरह किया है कि वह इस पूर्ण भूमी पर मर्यादाओं को ध्यान में रखते हुए और साथ ही मर्यादित कपड़े पहन क पर ही मंदिर के भीतर परवेश करें यदि यहां पर कोई वीडियो बनाता हुआ नजर आता है तो उसका मोबाइल फॉन जबत कर उस पर आवस्यक कानूनी कारवाही की जाएगी यह फैसला इसली लिया गया है क्योंकि आज कल लोगों को सोसल मेडिया पर फेमस होने के लिए रील वीडियो बनाने का चसका कुछ इस कदर लगा हुआ है कि वो मंदिर जैसे पवित्र प्रांगन इस्तान पर भी अमर्यादित धंक से वीडियो बना कर लोगों की धार्मिक बहावनाओं को ठेस पहुँचा रहे हैं आपको बता दें कि नैना देवी मंदर नैनिताल जिल सरीर को लेकर तांडव कर रहे थे इसलिए इस इस्तान को सक्ती पीट के रूप में भी माना जाता है इतना ही नहीं मंदिर के पास यी नैनि जील है जो की नैनिताल की परमुक आकरस्रों में से एक है बने रहे पहाड से मैदान की हर खबर के लिए देभूमी दर्सन के साथ